नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर।
दोस्तों, 8 अप्रैल 2024 सूर्य ग्रहण के दिन अपने गले में पहन लेना, इस पौधे की जड़ हो जाएगा आपका भाग्य सातवें आसमान पर। जहां भी जाओगे इस जड़ को पहनने के बाद दौलत आपके पीछे पीछे चली आएगी। माता laxmi जी की कृपा से जो भी व्यक्ति सूर्य ग्रहण वाले दिन इस पौधे की जड़ को धारण कर लेता है, उस व्यक्ति को बिना पूजा पाठ के ही सारा फल मिल जाता है, प्राप्त हो जाता है। दुनिया मुट्ठी में आ जाती है, बिना दीप जलाए, बिना धूप दिखाएं, बिना आरती करें। मात्र सूर्य ग्रहण के दिन इस पौधे की जड़ को धारण करने भर से एक व्यक्ति का बेड़ा पार हो जाता है। माता laxmi जी को इस पौधे की जड़ अति प्रिय है। जो भी व्यक्ति सूर्य ग्रहण वाले दिन इस पौधे की जड़ को अपने गले में धारण करेगा, उस व्यक्ति को राजा बनने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी। यह जड़ नहीं, स्वयं माता laxmi जी का आशीर्वाद है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सनातन संस्कृति में कई ऐसी पौराणिक मान्यताओं को महत्व दिया गया है, जिसमें कई ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो काफी ज्यादा शुभ माने जाते हैं। कई ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो हमारे जीवन में चल रही परेशानियों को दूर कर देते हैं। खास बात यह है कि इन पेड़ पौधों की सिर्फ ना लोग पूजा करते हैं, बल्कि औषधि के रूप में भी इनका इस्तेमाल करते हैं। ये कई प्रकार की बीमारियों को ठीक कर देते हैं। और वेद पुराणों में भी कई प्रकार के पेड़ पौधों का उल्लेख है, जैसे कि तुलसी का पौधा, पीपल का पेड़। इसका हमारे सनातन धर्म में बहुत ही आध्यात्मिक महत्व होता है। दोस्तों, आपने देखा भी होगा, हम सब पीपल की पूजा करते हैं, तुलसी की पूजा करते हैं, तुलसी के पास दिया जलाते हमें। पीपल की पूजा क्यों करनी चाहिए? क्योंकि पेड़ पौधों में कुछ ऐसी अलौकिक शक्तियां होती हैं जिसके दम पर कम समय में हमको अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा जैसे ही आप इन पौधे की जड़ को धारण करेंगे, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने आ रहे हैं। तो मान के चलिए आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी और आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा और आप करोड़पति मालामाल बन जाएंगे। दोस्तों, सूर्य ग्रहण का दिन हमारे हिंदू धर्म में एक विशेष और खास महत्व रखता है। सूर्य ग्रहण के दिन हर व्यक्ति घर से बाहर नहीं निकलते। कहते हैं कि ग्रहण की किरणें मानव शरीर पर नकारात्मक प्रभाव डालती हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के अगले दिन ही नवरात्रि भी है और आपकी जानकारी के लिए बता दें, 8 अप्रैल 2024 को इस बार सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। जी हां, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना दोस्तों। हिंदू पंचांग के अनुसार सूर्य ग्रहण जो इस बार नवरात्रि के पहले दिन पड़ने जा रहा है, ऐसा समय पूरे 500 वर्षों बाद आया है।
देखिए दोस्तों, वेद पुराणों में बताया गया है कि नवरात्रि के दिन माता दुर्गा जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। नवरात्रि के दिन खुद माता दुर्गा जी धरती पर वास करने आती हैं और सूर्य ग्रहण वाले दिन कोई भी उपाय किया जाए वह उपाय खाली जा ही नहीं सकता है। पर इस बार सूर्य ग्रहण वाले दिन अगर आप उन पौधों की जड़ों को धारण कर लेते हैं जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो माता लक्ष्मी जी का आपको वह आशीर्वाद और वरदान जरूर मिलेगा। इन जड़ों को धारण करने के बाद यकीन मानिए आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी। जिन पौधों की जड़ों को हम आपको धारण करने के लिए बताने जा रहे हैं, ये वह पौधे हैं जो माता लक्ष्मी जी को अत्यंत प्रिय हैं। इन पौधों में माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है और सूर्य ग्रहण वाले दिन अगर आपने सही मुहूर्त पर विधि विधान से इन पौधों की जड़ों को धारण कर लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण के बाद ना केवल आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से इस सूर्य ग्रहण के बाद आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इन पौधों की जड़ों को धारण कैसे करना है, तो देखिए दोस्तों, सिर्फ आपको यह करना है कि 8 अप्रैल सूर्य ग्रहण के दिन उन पौधों की जड़ों को लेकर के आना है जिनके बारे में तंत्र शास्त्र में बताया गया है, जिनमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है। इनको अच्छी तरीके से आपको गंगा जल से धो लेना है, एक तांबे की ताबीज लेनी है या पीतल की ताबीज लेनी है और मुहूर्त के अनुसार आपको इनका धारण करना है और मुहूर्त की जानकारी अभी हम आपको इस वीडियो में आगे देंगे। बस इतना भर आपको इस सूर्य ग्रहण के दिन करना है और यकीन मानिए दोस्तों, आपके जीवन में एक ऐसा चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा जिसके बाद आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। इसीलिए इस इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक अपने भले के लिए जरूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से इस साल आप करोड़पति बन जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय। और एक काम जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि जरूर डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस सूर्य ग्रहण और उसके की नवरात्रि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, तो वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस सूर्य ग्रहण के बाद आप करोड़पति बन जाएं, मालामाल बन जाएं, माता लक्ष्मी जी के आठ के आठ रूप का आशीर्वाद आपको मिल जाए तो बस एक काम कीजिएगा कि इस सूर्य ग्रहण के दिन सूर्यास्त होने से पहले कहीं से भी सदाबहार के पौधे की जड़ आपको लेकर के आना है। इसको अच्छी तरीके से आपको गंगा जल से धो लेना है और अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है वहां पर आपको जाना है, जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो। सबसे पहले आपको माता लक्ष्मी जी की कला चित्र के सामने एक घी का दीपक जला देना है, तांबे की ताबीज को और सदाबहार के पौधे की जड़ को अपने हाथ में पकड़ने के बाद माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप आपको ग्यारह बार करना है। माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। उसके बाद आपको तांबे की ताबीज में इसी सदाबहार के पौधे की जड़ को रखने के बाद इसको धारण कर लेना है। अगर आपने सूर्य ग्रहण वाले दिन इसी प्रकार से सदाबहार के पौधे की जड़ को धारण कर लिया तो न केवल आप अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि इन जड़ों को धारण करने के बाद माता लक्ष्मी जी के आठ के आठ रूप का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, जिसके बाद न केवल पूरे जीवन काल आपके धन की वर्षा होती रहेगी, बल्कि आने वाले समय में आपको करोड़पति मालामाल बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। दोस्तों, अगर आपको लंबे समय से व्यापार में घाटा हो रहा है या आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, आप कोई पढ़ाई करते हैं उसमें कोई लाभ नहीं मिलता, आप बहुत परेशान हैं, आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेते हैं उस निर्णय से सिर्फ आपको घाटा पहुंचता है, तो समझ जाइए आपने जाने अनजाने कोई ऐसी गलती कर दी है जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो गई है। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिल जाए, आप धन संबंधित जो भी निर्णय ले उसे निर्णय से सिर्फ आपको फायदा पहुंचे, तो सूर्य ग्रहण वाले दिन सूर्यास्त होने से पहले कहीं से भी आपको सफेद मदार के पौधे के जड़ को लेकर के आना है। यह एक ऐसा पौधा है जिसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है। सफेद मदार के पौधे को लाने के बाद आपको इस पौधे की जड़ को अच्छी तरीके से गंगा जल से धो लेना है और सिर्फ पीतल की ताबीज में इसको धारण कर लेना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस सूर्य ग्रहण के दिन कर दिया तो यकीन मानिए दोस्तों, माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिलेगा। आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे आपको उस निर्णय से फायदा पहुंचेगा, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आने वाले समय में आप आपकी उम्मीद से ज्यादा धन की प्राप्ति होगी। दोस्तों, हमारे वेद पुराणों में बताया जाता है कि अगर आप सूर्य ग्रहण वाले दिन कहीं से भी चमेली के पौधे की जड़ को लाकर चांदी की ताबीज में धारण कर लेते हैं तो आपको दुनिया की कोई भी ताकत करोड़पति बनने से नहीं रोक पाएगी।
दोस्तों, चमेली का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का तो वास होता है। ये एक ऐसा पौधा है जो भगवान हनुमान जी महाराज को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। और अगर सूर्य ग्रहण के दिन चमेली के पौधे की जड़ को आप अपने गले में चांदी की ताबीज में करके धारण कर लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, ना केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, बल्कि आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे, बहुत ही आगे जाएंगे। दोस्तों, अगर आप लंबे समय से बीमार चल रहे हैं और आपकी बीमारी से आप बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं तो सिर्फ आप यह कीजिएगा कि इस सूर्य ग्रहण वाले दिन कहीं से भी काले धतूरे के पौधे की जड़ को आप लोग हासिल कर लीजिएगा। इसको अच्छी तरीके से गंगा जल से धोने के बाद इसी सूर्य ग्रहण के दिन आप लोग अपने गले में धारण कर लीजिएगा। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो यकीन मानिए जिस बीमारी से आप बहुत ज्यादा परेशान हैं उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी, क्योंकि यह एक ऐसा पौधा है जिसमें कई देवी देवताओं का वास होता है। अमृत की जब कुछ बूंद धरती पर गिरी थी तो वह इस पौधे के ऊपर जाकर गिरी थी। तो इस उपाय को करना मत भूलिए। अपने गले में इस पौधे की जड़ जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी। आपको मुक्ति हनुमान जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आपका भाग्य होगा सातवें आसमान पर धन दौलत पीछे पीछे आएगा। जो भी व्यक्ति धारण करता है इस पौधे की जड़ मंगलवार के दिन वह व्यक्ति बन जाता है, करोड़पति मिल जाएगा। स्वयं बजरंग बली महाराज जी का आशीर्वाद और साथ दुनिया मुट्ठी में आ जाती है। बिना दीप जलाए, बिना पूजा पाठ करें, बिना उपवास करें, मात्र मंगलवार के दिन इस पेड़ की जड़ गले में धारण कर लेने से ही आपका बेड़ा पार हो जाएगा। हनुमान जी को इस पेड़ की जड़ अति प्रिय है और जिसके गले में यह जड़ होगी उसे राजा बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। इन पेड़ों की जड़ों को आपको किसी भी मंगलवार के दिन लाना है, उसको अच्छी तरीके से गंगा जल से धो लेना है और घर के पूजा घर में रखने के बाद इसकी थोड़ी सी पूजा कर लेनी है। अगर आप हो सके तो चमेली के तेल का दीपक इन जड़ों के सामने जला देना है। उसके बाद चाहे तो चांदी के ताबीज में या तांबे की ताबीज में आप इन जड़ों को धारण कर सकते हैं। आज के इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा और किसी भी मंगलवार के दिन दो चार मिनट का समय निकालकर के आपको सिर्फ उन जड़ों को लेकर के आना है जिसके बारे में हमारे वेद पुराण में साफ साफ लिखा हुआ है। और इन्हें धारण करने के बाद मान के चलिए आपके जीवन में एक ऐसा चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा कि आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के कष्टों से तो मुक्ति मिलेगी ही मिलेगी। आपके जीवन में आपको धन, सुख, समृद्धि, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। मान लीजिए आपके जीवन में कोई दोष है, जैसे कि शनि दोष है, मंगल दोष है, आपको नवग्रह की पीड़ा है, आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आप इस चीज को लेकर के अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हैं।
तो आप परेशान मत हो। अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन अनंत मूल की जड़ को लाकर के धारण कर लेंगे तो आपकी कैसी ही पीड़ा हो, चाहे वह शनिदोष की पीड़ा हो, मंगल की पीड़ा हो या नवग्रह ग्रहों की पीड़ा हो, हर प्रकार की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपको बस अनंत मूल की जड़ लेकर आना है। किसी भी मंगलवार के दिन अच्छी तरीके से धोने के बाद लाल कपड़े में लपेट करके अपनी दाईं भुजा में धारण कर लेना है। इतना उपाय अगर आपने किसी भी मंगलवार के दिन कर लिया तो यकीन मानिए इस उपाय को करने के बाद बजरंग बली जी की कृपा से ना केवल आपके ऊपर में जो भी दोष होगा उसका प्रभाव लगभग ना के बराबर हो जाएगा, बल्कि आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। आपको आपका सौभाग्य के साथ मिलेगा, आपके नवग्रह का साथ मिलेगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। दोस्तों, मान लीजिए आप बहुत बीमार पड़े रहते हैं, आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, आप अपना इलाज कराकर कर थक चुके हैं, तो बस किसी भी मंगलवार के दिन आप अतिबला नाम के पौधे की जड़ को किसी भी चांदी की ताबीज में या तांबे की ताबीज में रखकर धारण कर लीजिए। दोस्तों, बला का पौधा एक ऐसा पौधा होता है जिसके बारे में शास्त्रों में बताया जाता है, इसमें कई दिव्य शक्तियों का वास होता है। और अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन अतिबला पौधे की जड़ को ताबीज में रख के धारण कर लेंगे तो दोस्तों, अगर आपके ऊपर कोई ऐसा दोष है जिसकी वजह से आप बीमार पड़े रहते हैं तो वह दोष अपने आप खत्म हो जाएगा। वेद पुराणों में साफ साफ बताया गया है कि अगर एक बीमार व्यक्ति मंगलवार के दिन अतिबला पौधे की जड़ को धारण कर ले तो उस बीमार व्यक्ति को उसके स्वास्थ्य में सुधार दिखता है। वह बीमार व्यक्ति बिल्कुल स्वस्थ होने लगता है। अतिबला पौधे के बारे में वनस्पति शास्त्र में पूरे ग्यारह अध्याय लिखे हुए हैं। दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, आपके जीवन में धन संबंधित परेशानियों से आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, तो किसी भी मंगलवार के दिन चमेली के पौधे की जड़ को धारण कर लीजिए। आपने बिल्कुल सही सुना दोस्तों, चमेली के पौधे में भगवान हनुमान जी महाराज की दिव्य शक्तियों का वास होता है।